Paytm को लगा एक बड़ा झटका। अगर आप पेटीएम यूजर हैं तो पेटीएम की तरफ से आपको एक बड़ा झटका लगने वाला है। आरबीआई उनतीस फरवरी के बाद ऐप के कई सेवाएं पर रोक लगाने वाली है। दरअसल पेटीएम पर आरबीआई ने बड़ा एक्शन लिया है, जिससे पेटीएम बैंक ग्राहकों को बैंकिंग सुविधाएं नहीं दी जाएंगी। क्या है पूरा मामला? आरबीआई ने कंपनी को आदेश दिया है कि उनतीस फरवरी के बाद मौजूदा ग्राहकों को बैंक अकाउंट में पैसे ऐड नहीं कर सकेंगे। ऐसा इसलिए बताया है कि आरबीआई ने पेटीएम पर आदेश का पालन न करने की वजह से ये एक्शन लिया है। आरबीआई ने सर्विस पर लगाई है रोक। आखिर कौन-कौन सी सेवाएं हैं जो इससे बाधित होंगी? आरबीआई ने उनतीस फरवरी के बाद पेटीएम ग्राहकों के account, prepaid instrument, wallet, FASTag व नेशनल मोबिलिटी कार्ड्स में पैसा नहीं डाल पाएंगे। नए डिपॉजिट और नया टॉपअप कराने पर भी रोक लगाई जाएगी। एक मार्च से कोई भी बैंकिंग सर्विस पेटीएम द्वारा बैंक उपलब्ध नहीं कराएगी। इन चीज़ों पर नहीं होगी कोई रोक। हालांकि उनतीस फरवरी के बाद भी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपीआई पर कोई रोक नहीं होगी। इसके अलावा ग्राहकों के पैसे निकालने पर कोई रोक नहीं लगाई जाएगी। ग्राहक अपने वॉलेट, फास्टैग कार्ड में पड़े पैसे इस्तेमाल कर सकेंगे, लेकिन ये प्लेटफॉर्म और उनके ग्राहक विशेषकर बिजनेस करने वाले लोगों को एक बड़ा झटका होगा, क्योंकि इसका पूरा देश में व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। आपको मैं बता दूं कि पेटीएम जो अकाउंट होता है, इसमें जो आपका पैसा होगा उस पर आप निकाल सकते हैं। आप उसमें अकाउंट में किसी भी तरह से आप अपना पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। ये पूरी तरह से एक ये समझे कि आपका जो क्रेडिट है वो ब्लॉक कर दिया जाएगा। सिर्फ आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी के लिए, आप कोई भी पैसा अपने बैंक अकाउंट में नहीं ले पाएंगे, चाहे वॉलेट के द्वारा हो या फिर किसी और तरीके से। आप सिर्फ यूपीआई का उपयोग करके ही अपने अकाउंट में पैसा ले सकते हैं और अपना पैसा किसी को भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जो कि उनतीस फरवरी के बाद आपके अकाउंट में आपके अकाउंट नंबर लगाने के बाद पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, ये पेटीएम की तरफ से एक बहुत ही बड़ी ही दिक्कत होने वाली है, क्योंकि अब से पहले पेटीएम पर आरबीआई ने रोक लगाई थी कि वो कोई भी न्यू अकाउंट ओपन नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से अब कोई भी पेटीएम में न्यू अकाउंट ओपन नहीं होता है। और हाल ही में अब ये एक नया रूल यहाँ पर लगा दिया गया है कि जब तक इनका सॉल्यूशन नहीं किया जाएगा कि जो इन पर आरोप लगाए गए हैं, उसके बाद ही पेटीएम आरोपों से मुक्त होने के बाद ही पेटीएम में जो ग्राहक हैं वो अपनी ट्रांजैक्शन को ले सकते हैं और कर सकते हैं। दोस्तों, ये थी सारी जानकारी।